तो दोस्तों finally election commissioner of India की तरफ से E EPIC यानी electronic voter ID card launch कर दिया गया है। सो आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे E EPIC यानी electronic voter ID card PDF में कैसे download किया जाता है। तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में, उम्मीद है आपको वीडियोस पसंद नहीं होगा। सो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को एनेबल कर दीजिएगा आगे आने वाले ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। तो दोस्तों E EPIC download करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपको यहाँ सर्च करना है W W W dot N V S P dot in. तो जैसे ही आप W W W dot N V S P dot in search करेंगे तो आपके सामने इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया की जो ऑफिशियल पेज है होम पेज में आ जाएंगे। तो उसके बाद आपको नीचे लेफ्ट में दो न्यू फीचर्स दिख जाएगा, जैसे डाउनलोड E EPIC और ई के वाई सी। तो इसमें क्लिक करता हूँ, देखिए कोई काम नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए आपको राइट साइड में लॉगिन बटन में क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन बटन में क्लिक करेंगे तो आपको आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना होगा। अगर आपके पास आईडी पासवर्ड नहीं है तो नीचे don't have account register as a new user, इसमें क्लिक करके आप अकाउंट बना सकते हैं। मोबाइल नंबर देके ओटीपी वेरीफाई होगा, उसके बाद अकाउंट हो जाएगा। तो मेरे पास पहले से ही एन वी एस पी का यूज़र आईडी और पासवर्ड है, तो मैं यहाँ यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करता हूँ। तो मैं यहाँ यूज़र आईडी यानी मोबाइल नंबर डाल देता हूँ और मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे मैं यहाँ पासवर्ड डाल देता हूँ जो मैंने पासवर्ड सेट किया था। तो दोस्तों मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालने के बाद ये जो कैप्चा कोड है ना, ये यहाँ डालना होगा, ठीक है। तो ये कैप्चा कोड मैं यहाँ डाल देता हूँ, H L O X U. तो दोस्तों पासवर्ड, पासकोड डालने के बाद आपको यहाँ लॉगिन बटन में क्लिक करना होगा, ठीक है। तो मैंने लॉगिन बटन में क्लिक कर दिया है और जैसे ही लॉगिन बटन में क्लिक करेंगे तो आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ लेफ़्ट साइड में डाउनलोड E EPIC में क्लिक करना होगा डाउनलोड करने के लिए। तो मैं यहाँ से E EPIC में क्लिक करता हूँ। तो मैं यहाँ क्लिक कर दिया है दोस्तों, और क्लिक करने के बाद आप इस तरह इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ EPIC नंबर डालना है, ठीक है। एंटर your EPIC number यानी वोटर आईडी कार्ड का जो टेन डिजिट का नंबर होता है वो नंबर यहाँ डालना है। तो मैं मेरा वोटर आईडी कार्ड का नंबर डाल देता हूँ।
और Voter आईडी कार्ड का नंबर डालने के बाद आपको यहाँ सिलेक्ट स्टेट, यहाँ से स्टेट सिलेक्ट करना होगा। तो मैं आसाम से हूँ तो यहाँ से आसाम सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों स्टेट स्टेट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ सर्च बटन में क्लिक करना होगा। तो मैंने क्लिक कर दिया, देखता हूँ डाउनलोड होता है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ देखिए E EPIC download facility will be available from first February twenty twenty one onwards, यानी एक फरवरी से ये E EPIC जो है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे ऊपर की तरफ तो यहाँ देखिए लिखा है currently E EPIC download facility is available for electors register in S S R twenty twenty one only, यानी जिसका नाम अभी अभी रिसेंटली वोटर लिस्ट में एनरोलमेंट हुआ है, यानी इस साल 2021 में जिसका नाम वोटर लिस्ट में एनरोलमेंट हुआ है उनके लिए ये सर्विस अभी अवेलेबल है। मेरे पास फ़िलहाल एक नया EPIC नंबर है जो अभी अभी रिसेंटली जो 2021 का जो वोटर लिस्ट में नाम आया है वो EPIC नंबर डाल के चेक करता हूँ कि डाउनलोड होता है या नहीं। तो पहले मैं इसे रीसेट कर देता हूँ। पहले मेरा EPIC नंबर डाला था मैंने यहाँ, तो इसे रीसेट कर देता हूँ। तो रीसेट करने के लिए आपको यहाँ रीसेट का ऑप्शन दिख जाएगा, तो यहाँ से आपको रीसेट करना होगा, ठीक है। तो मैंने रीसेट कर दिया है। तो नया EPIC नंबर मैंने डाल दिया है दोस्तों। और नया EPIC नंबर डालने के बाद आपको फिर से यहाँ से स्टेट सेलेक्ट करना होगा, उसके बाद सर्च में क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं सर्च में क्लिक कर दिया है दोस्तों। और दोस्तों जैसे ही मैंने नया EPIC नंबर डाल दिया है उसके बाद देखिए पूरा डिटेल्स आ गया है, नाम, फादर नेम, EPIC नंबर और मोबाइल नंबर, ये सब आ गया है। लेकिन डाउनलोड करने का कोई ऑप्शन यहाँ नहीं है। और नीचे लिखा है ये ई के ई के वाई सी करना होगा। ई के वाई सी तो एक फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा। एक फरवरी के बाद ही आप E EPIC यानी इलेक्ट्रॉनिक Voter आईडी डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, और आगे आने वाले वीडियो में हम आपको दिखाएंगे एक फरवरी में कि कैसे डाउनलोड करना होगा। वो वीडियो देखने के लिए आप मुझे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को एनेबल कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियोस पसंद आया होगा। Thanks for watching this videos and always keep smiling.